Welcome students, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल iStudy में। इस वीडियो में मैं आपके साथ worksheet number 34 इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूं। क्लास सेवन्थ का ये जो वर्कशीट आई है इंग्लिश सब इंग्लिश सब्जेक्ट की, डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन या दिल्ली का जो एजुकेशन डिपार्टमेंट जिसको हम कह सकते हैं, वो ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग एक्टिविटीज़ के लिए वर्कशीट भेजता है। आज जो वर्कशीट आई है वो आपके सामने ये रही, और ये जो वर्कशीट है ये है एट्थ ऑफ फरवरी 2021, आठ फरवरी 2021 के लिए। सबसे पहले नेम ऑफ द स्टूडेंट आपको यहाँ पर फिल करना है, name of the class teacher आपको यहाँ पर फिल करना है। इस वर्कशीट पर लगभग, या हम कहें इस चैप्टर पर, ashes that made trees bloom, इस पर लगभग अब तक जो प्रीवियस टेन वर्कशीट हैं, पिछली जो दस वर्कशीट हैं वो इसी पर बेस्ड थी, और आप उनको DOE वर्कशीट के नाम से एक प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है, उस प्लेलिस्ट में जाकर के आप DOE worksheet six, seventh और एट्थ क्लास की 150 प्लस वीडियोस हैं, उनको आप देख सकते हो और वहाँ से जो अगर आपकी वर्कशीट रह गई तो उसको कर सकते हो। तो देखिए अब तक क्या होता है कहानी में। Story so far, we have seen time, हमने देखा again that the dog spirit repays the old couple's kindness, कि जो जो डॉग था उसकी आत्मा ने दोबारा से उस बूढ़े परिवार की दयालुता पर एक तरह से और मेहरबानी की। क्या मेहरबानी थी, क्या हेल्प की, by helping them become rich, वो दोबारा से क्या कर दिया, पैसे वाला बना दिया। The neighbour couple also tries to become rich, और जो पड़ोसी, नेबर होता है पड़ोसी, जो पड़ोसी परिवार था उसने भी क्या किया, ट्राई किया टू बिकम रिच, पैसे वाला बनने के लिए, using the same method but fails. जिस मेथड से वो क्या जो कपल था, बूढ़ा परिवार था, वो पैसे वाला हुआ था, इसी तरह से उन्होंने कोशिश करी पर वो फेल हो गए। एट लास्ट, अंत में, the couple impresses the daimyo by making the cherry tree bloom by spreading the ashes. और लास्ट में जो डाइमियो क्या होते हैं, ये जापान के लॉर्ड थे, एक तरह से जो राजाशाही हम कह सकते हैं वो थे, राजा थे। तो उनको वो जो वो <coughs> परिवार था वो इम्प्रेस करने की कोशिश करता है। जो चालाक परिवार था, पड़ोसी जो जिन्होंने उस डॉग को मार दिया था, वो क्या कोशिश करते हैं कि चेरी ट्री पर से वो क्या फैलाएंगे, जो एसेज हैं उनको फैलाएंगे और उसे इम्प्रेस करेंगे। The daimyo rewards the couple with riches, और हम देखते हैं कि क्या किस तरह से जो है उनको वो रिवार्ड यानी कि इनाम देता है। देखिए आगे देखिए, But when the greedy neighbour heard of it, पर जैसे ही जो पड़ोसी परिवार था, लालची, ग्रीडी का मतलब होता है लालची परिवार, उसने जब इस सब के बारे में सुना, he took some of the magic ashes, वो कुछ मैजिक एसेज अपने साथ ले गए, वेंट ऑन द हाईवे, और हाईवे पर चले गए। देयर ही वेटेड, उन्होंने वेट किया until a daimyo's train came along, कि जब तक एक डाइमियो यानी कि एक राजा की जो डाइमियो बोलते थे उनकी ट्रेन नहीं आई। Instead of kneeling down like the crowd, और वो उसके सामने, नील होता है घुटनों पर झुक करके बैठना, नीलिंग यानी कि घुटनों पर झुक करके बैठना। तो उन्होंने क्या किया कि जैसे जो क्राउड था, जो भीड़ थी, वो नील कर रही थी, झुक करके बैठ रही थी, उन्होंने क्या किया, he climbed a withered cherry tree, और एक विदर्ड, विदर्ड का मतलब होता है मुरझाया, एक मुरझाए हुए चेरी ट्री पर वो परिवार चढ़ गया, ठीक है। When the daimyo himself was almost directly under him, और जैसे ही वो जो डाइमियो था, वो गॉड था, लॉर्ड गॉड, वो उसके बिल्कुल नीचे था, he threw a handful of ashes over him, और जो राख थी, एसेज होता है एक्चुअल में राख, ठीक है, तो जैसे ही वो उनके नीचे था तो उसने जो राख थी, जलने के बाद जो जगह सब्सटेंस रह जाते हैं, पाउडर सा रह जाता है, उसी को राख हम कहते हैं, तो उसको उन्होंने पेड़ पर से उसके ऊपर गिरने की, डालने की कोशिश की। Which did not change a particle, पर वो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ। जैसे कि जो ऑलरेडी प्रीवियस कपल था, बूढ़ा परिवार था, उसका चेंज हो गया था, ऐसे चेंज नहीं हुआ। The wind blew fine dust in the noses and the eyes of daimyo, और जो हवा चल रही थी उसने उस एसिज को, राख को किसकी नाकों और कानों में भर दिया, आंख में और नाक में भर दिया, जो वो राजा थे, एंड हिज वाइफ, और उसकी पत्नी के। सच स्नीजिंग एंड चोकिंग, और इससे वो छींकने लगे और खांसने लगे, सांस लेना उनको भारी पड़ गया। It spoiled all the pomp and dignity of the procession, और जो उनका जो प्रोग्राम था आने का, जिस तरह से राजा का होता है, वो उसकी कुछ भी इज्जत नहीं रही। The man who is it was to cry get down on your knees, और उन्होंने जो राजा के नौकर थे उन्होंने अचानक से उसको देख करके जब कहा कि get down on your knees, कि अपने घुटनों पर बैठ जाओ, seize the old fool by the collar, और उसको कॉलर से पकड़ लिया।
Dragged him from the tree, और उसको पेड़ से उतार लिया। Tumbled him and his ash basket into the ditch by road, और जो उसके पास वो राख की पोटली थी, बास्केट थी, ठीक है, उसको उन्होंने क्या किया, रोड पर फेंक दिया। देन बीटिंग हिम साउंडली, और उसको बहुत ज़्यादा उसकी पिटाई की। He left him for dead, और उसे मरने के लिए छोड़ दिया। Thus the wicked old man died in the mud, और जो वो बूढ़ा आदमी था वो कीचड़ में मर गया, क्योंकि वो वैसे भी क्या था, नालायक। उसने जो डॉग था बूढ़े परिवार का उसको मार दिया था। इसके अलावा बहुत ही लालची परिवार था, और जब उसने जो राजा था डाइमियो था उनकी उनको परेशान किया अपनी एसिस की सहायता से, तो जब उसको पीट करके मार दिया गया और वो मड में कीचड़ में मर गया। But the kind friend of the dog dwelt in peace, but जो उस किसान का सच्चा दोस्त था, डॉग था, वो आराम से स्वर्ग में रहा। And plenty, and both he and his wife lived to a green old age, और जो दोनों वो पति पत्नी थे, किसान पति पत्नी, जिनका वो डॉग था, वो काफ़ी लंबे समय तक अच्छे से एक दूसरे के साथ रहे। अब कुछ क्वेश्चन है, इनके आंसर मैं आपको बताऊंगा। Match the words with their meaning and with correct picture. Picture से हमें मैच करना है, मीनिंग बताना। एसिस क्या होता है, अभी मैंने आपको बताया राख। तो देखिए, the powdery residue after left after the burning of a substance, कि जब हम किसी चीज़ को जलाते हैं तो जलने के बाद जो वो पाउडर की तरह, ठीक है, जो रह जाता है उसी को हम क्या कहते हैं, राख। ये पिक्चर को आप देख करके समझ सकते हैं। विदर्ड का मतलब होता है मुरझाना, ठीक है, तो ड्राई एंड श्रिवल्ड, इस तरह से, जैसे इसमें जो फूल हैं ये मुरझाए हुए हैं। और डाइमियो, डाइमियो ग्रेट लॉर्ड, ठीक है, महान जो लॉर्ड होते हैं, राजा होते हैं, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन है, आखिरी दो क्वेश्चन बचे हैं। रीड द पैसेज, पैसेज को पढ़िए and choose the correct answer, correct answer को चुनिए। इसमें से एक ही मैं आपको करवाने वाला हूँ, एक आपको खुद से पैसेज में, इस पैसेज में आपको मिल जाएगा, आपका रिवीजन भी हो जाएगा और आपको खुद से उसको दूसरे क्वेश्चन को करना है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर मैं बता देता हूँ। What happened when the neighbour threw ashes on the tree, कि क्या हुआ जब जो पड़ोसी है उन्होंने एसिस राख को पेड़ पर से उन्होंने फेंका। तो द ट्री विदर्ड, जो पेड़ था वो मुरझा गया। द ट्री ब्लूम्ड, जो पेड़ था वो खिल गया। या देयर वाज नो चेंज, तो किसी तरह का कोई चेंज नहीं हुआ था। ऑप्शन थ्री आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है Which did not change a particle. He threw a handful of ashes over the tree which did, uh, which did not change a particle, की जो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ जिस एसेस को पेड़ पर से फेंका गया था। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको जो सॉल्यूशन बताया है वो आपको पसंद आया होगा। फिर भी मैं मानता हूँ कि ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग एक्टिविटीज़ में और क्लास में रियल में जब आप होते हैं तो अपनी समस्याओं को भी आप मेरे से डिस्कस कर लेते हैं, आप अपने टीचर से डिस्कस कर लेते हैं। तो फिर भी एक उम्मीद है कि आपको जो वीडियो है पसंद आया हो। एटलीस्ट टू टाइम्स वॉच कर लिया करें आप वीडियो को, अगर आपको समझ में आने में कोई दिक्कत है, क्योंकि जब दो या तीन बार आप इसको देखोगे वीडियो को तो मेरा मानना है कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.